ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं मेश रासी वालू हो जाओते यार क्योंकि अब आपको भगवान शनिदेव के असिरवास से 12 नवंबर से 18 नवंबर याने किन 7 दिनों में बड़ी तूफानी ख़ब मिलेगी जान दोस्तों आपको बता दें भगवान शनिदेव के असिरवास से आपके लिए 12 नवंबर से 18 नवंबर याने किन 7 दिनों का समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है जान दोस्तों इन 7 दिनों में बन रहे शनी, मंगल, गुरू, धन योग, सूर्यक में बदल जाएगा जान दोस्तों भगवान शनिदेव के असिरवास से इन 7 दिनों का समय आपके लिए बहुती बहुती अच्छा समय कहा जा सकता है जा दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके 12 नवंबर से 18 नवंबर यानि कि इन 7 दिनों के शंपून और सटीक रासी फल के बारे में बताने वाले हैं वीडियो में पपून हैं शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें दोस्तों वीडियो का आगे शुरू करें सबसे पहले आपसा रिक्वेस्ट करते हैं भगवान शनिदेव का सच्च वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट स्वोक्स में जैस शनिदेव अवस्टे लिखें जिससे भगवान शनिदेव का शिरवाद आपको शिदे प्राप्त हो सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए भगवान कैसरवास से 12 नवंबर से 18 नवंबर याने कि 7 दिनों का यह महत्पपून समय दोस्तों यह समय घर परिवार तथा सम्मंदियों के साथ अच्छा व्यतित होगा अपने संपर्क सूत्रों तथा मित्रों से मेल मुलाकात लाबदायक रहेगी कुछ समय से आप अपने व्यक्ति सरहाना भी प्राप्त होगी दोस्तों इस समय आप अपने प्रभाब साली तथा मेठी वानी द्वारा दूसरों पर अपना प्रभाब बना लेंगे लोग आपके व्यक्तित्व से प्रभाबित भी रहेंगे घर में महत्पपून व्यक्ति के आगमन से भी किसी महत्पपून म पुद्धे पर विचार विमर्स भी होगा दोस्तो इस समय आप धन संबंदी कुछ नई नीतियों की योजनाएं भी बनाएंगे उसमें सफल भी आप रहेंगे इसलिए प्रियासरत आपको रहना आवशक है दोस्तो परिवारिक शुवदाओं पर भी खर्च होगा किसी नजद तक सफलता भी प्राप्थ होगी दोस्तो साती सात घर्चों की अधिता रहेगी परन्तु आयके साधन भी बने रहने से दिक्त आपको महसूस नहीं होगी दोस्तो इस समय अचानक ही किसी अंजान व्यक्ति से मुलाकात होगी और आपके लिए बहुती फैदेवन भी रहेगी अगर कोई प्रॉपर्टी बेचने संबंदित योजना बन रही है तो उस पर ध्यान आप केंदरित रखें दोस्तो मिध्यार्ती अपनी पढ़ाई के प्रती पूर्ण एकागर चित रहेंगे दोस्तो साती सात यह समय अपने कार्य के प्रती पूर्ण रूप से आप समिर्प धर्मिक भोजन संबंदित योजना भी बनेगी जो आपके लिए बहुती फैदेबंद साबित होगी परन्तु दोस्तों किसी अंजान व्यक्ति से कोई महत्पपूर्ण बात चीत या काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह विचार विमर्स तथा जांच बढ़ताल आ आप अवश्य करें छोटी सी लापरवाही से आपके साथ धोका दड़ी हो सकती है थोड़ा सावधान रहें दोस्तों इस समय कभी कभी आत्म केंद्रित होने तता एहम की भावना रखने से आपसी बात चीत में कुछ वाद विवाद होने की भी इस्तिती बन रही हैं दोस्त यह समय अत्यादिक खर्चों की वज़े से आपका बजट भी बिगड़ सकता है इसका अवश्य आप ध्यान रखें घर के किसी व्यक्ति के स्वास्त को लेकर कुछ चिंता रहेगी अपने व्यस्ततम समय में से कुछ समय उनकी देख बाहल के लिए भी आप अवश्य निकाले ज़ा दोस्तो कुछ समय परिवारिक तता सामाजिक गति वीडियो में भी आप व्यतित करें ज़्यादा आत्म केंद्रित होना आपके संबंदों में खटास उत्पन कर सकता है अपने वहवार में लचीलापन बना कर रखना आपके लिए अतियावश्य है ज़ा दोस्तो इस स सदस्य के स्वास्त को लेकर जरा से भी लापरवाई आप ना बढ़तें दोस्तो कोट से संबंदित कोई मामला अभी उलज सकता है इसलिए किसी योग्य व्यक्ति से आप सला अवश्य चलें दोस्तो मन में कुछ नकारात्मक विचार भी उत्पन हो सकते हैं इसका असर आपक चिंतन भी आप अवश्य करें तो आपके लिए लाब प्रद रहेगा दोस्तो बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो पती पतनी का आपसी सयोग घर परिवार की विवस्ता को उचित तता खुस नुमा बना कर रखेगा प्रेम संबंद मरियादा पूर्ण रहेंगे साती की ऐस स्वस्तता की वज़े से घर की विवस्तता थोड़ी गड़ बड़ा सकती है उनके स्वास्त का तथा परिवार का आप अवश्य ध्यान रखें दोस्तो शाथी साथ इस समय पती पतनी के संबंदों में कुछ घटी मीटी नोक जोक संबव है परन्तु इस से आपसी संबंदों में और अधिक नजिदी की आएंगी दोस्तो परिवार तता व्यवस्ता के बीच उचित शामांजस बना कर रखने से दोनों तरफ शुकून भरा वातावन रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रेगड़ ताएगी दोस्तो बात करें आपके करियर और व्यवस्ता अधिक गति विदियों में किसी भी प्रिकार के परिवर्तन करने की आप चेश्टा ना करें जैसा वर्तमान में चल रहा हैं उस पर ही आप ध्यान केंदरित रखें डोंकरी पेशा लोगों को अपना काम बहुती अधिक ध्यान पूर्वक करने की आवश्ता है दोस्तो यह सम अपनी रुकवी पेमेंट कलेक्ट करने तथा आर्थिक इस्तितियों को मजबूत करने पर आप ध्यान केंदरित रखें दोस्तो आपको काफी हद तक सफल ताविपराप्त होगी दोस्तो नोकरी पेशा वेक्तियों को कोई इस्थान परिवर्तन संबंदी सूचना भी मिलने की संभाव ना है दोस्तो यह समय वेवसाय में आंतरिक सुधार या इस्थान में कुस बदलाव लाने की आवश सकता है और ऐसा करना आपके लिए लाबदायक सावित होगा ओफिस के माहूल में राजनीती जैसी गतिविदियां हो सकती है इसलिए आप थोड़ा सावधा नह दोस्तो कारेचित्र में किसी प्रभावसाली व्यक्ति का योगदान आपके लिए वेवसाय संबंदी कुछ नहीं उपलब्दियां प्रदान करेगा सरकारी शेवारत व्यक्तियों को भी अपने कारे में उचित योगदान देने से उच अधिकारियों की सरहना भी प्राप्त होगी जिस से उनको काफी खुसी का अनबब होगा दोस्तों यह समय मार्केटिंग तथा मीडिया से संबंदित सभी काम सुचारू रूप से संपन होते हुए जाएंगे इसलिए पूर्ण रूप से इन कार्यों के प्रती प्रियास रत रहें आर्थिक इस्तिती भी बहतर ओफिस का वातावरण सांतिपूर रहेगा वैवसाइक गति वीडियो के प्रती अपना आप पूरा ध्यान केंद्रित रखें और दूर दराज छेत्रों से महत्वपूर्ण संपर्क इस्थापित होंगे और अच्छे ओडर भी मिलने की संभाव ना है परन्तु अपनी योज करिये से तो स्वास्त इस समय आपका ठीक रहेगा परन्तु खान पान और दिंचरिया सयमित रखना आपके लिए अति आवशक है दोस्तों साथ शाथ यह समय आप अपने अंदर उर्जा वे आत्म बल की कमी महसूस करेंगे मेडिटेशन वे योग पर भी आप कुछ समय वहतीत करें तो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छ रहेगा या दोस्तों अपने खान पान पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें और नियमित आप योग करें प्रणयाम करें स्वस्त रहें